हमें तो इसको इतना बोलने के भी शर्म लगते हैं कि ऐसा खतरनाक ढंग से एक प्लांटेड गेम बना के जैसा लोकतंत्र का ऊपर आज आघात आ रहा है।
लोकतंत्र की दुहाई देने वाली ममता दीदी को पश्चिम बंगाल में खुलेआम हो रही लोकतंत्र की हत्या दिखाई नहीं दे रही। इन दो तस्वीर को गौर से देखिए। पहली तस्वीर में लोकतंत्र की हत्या है तो दूसरी तस्वीर में इंसानियत का कत्ल। पश्चिम बंगाल के पंचायत चुनाव में टीएमसी के गुंडों ने खुलेआम पोलिंग बूथ को लूटा, मतदाताओं को डराकर जबरदस्ती वोट डलवाया और अगर कोई नहीं माना तो उसे मौत के घाट उतार दिया। पश्चिम बंगाल के इस खूनी खेल पर ममता दीदी मौन है। ऐसा लग रहा है जैसे ममता दीदी के लिए ये सब मामूली बात है। उनका ये मौन बता रहा है कि शायद इस खूनी खेल के लिए उनकी भी मौन सहमति है। और पश्चिम बंगाल में हो रही लोकतंत्र की हत्या पर ममता दीदी के अलावा वो सब भी मौन साधे हैं जो अपनी राजनीतिक रोटी सेकने के लिए ममता के सुर में सुर मिलाकर लोकतंत्र की दुहाई देते हैं। राहुल से लेकर नीतीश, अखिलेश से लेकर अरविंद केजरीवाल, केसीआर से लेकर शरद पवार तक सबके मुंह में दही जम गई और आंखों पर पट्टी बंध गई है, क्योंकि पूरे विपक्ष को पता है कि राजनीतिक फायदे के लिए एक होना जरूरी है। जनता मरती है तो मर जाए, लोकतंत्र खत्म होता है तो हो जाए, लेकिन अपनी पार्टी, अपना परिवार रहना चाहिए। मगर जनता है साहब जो सब जानती है और समय आने पर उचित जवाब भी देना जानती है।